नमस्कार कक्षा नो एक्सरसाइज 2.5 का कोशन नमबर 7 हम करने जा रहे हैं उप्यूक्त सर्वसमिकाएं प्रयोग करके निम्न लिखित के मान गयाद कीजिए बच्चों यह बहुत इंपोर्टन कोशन है कई बच्चे क्या करते हैं 99 का क्यूब नमबर आपको दिया होगा ना यह हमेशा दस, सो, हजार के पास वाला होगा तो जैसे यह 99 है किसके पास है 100 के ध्यान से देखना यह क्यूब है ना इसको मैं क्यूब को ब्रैकेट के बाहर ही लिख रहा हूँ 99 को मैं लिख रहा हूँ 100-1 क्यूंकि 100 में से 1 माइनस करो तो 99 आता है यह ठीक है बच्चों तो अब यह बन गया A-B whole cube ठीक है बन गया ना A-B whole cube और A-B whole cube का फार्मला क्या होता है A cube minus B cube minus 3AB into A-B होता है ठीक है तो यदि आप इसे जो हमने बनाया 100-1 cube इसके साथ मिलाओ तो देखो A किसके बराबर आएगा 100 के B किसके बराबर आएगा 1 के तो लगा दो फार्मल में A की जगा 100 तो A का cube यानी 100 का cube minus B का cube यानी 1 का cube B1 के बराबर है minus 3 into A A है 100 into B B है 1 बड़ी bracket A की जगा 100 minus B की जगा 1 ये समझाया बच्चो हमने 99 को लिखा 100 minus 1 तो 99 का cube था तो बन गया 100 minus 1 का whole cube तो ये बन गया A minus B whole cube ये फार्मूला है इस फार्मूला में A की जगा हमने लिखा 100 B की जगा लिखा 1 ये बना दिया इसे हम हल करेंगे देखो कैसे 100 का cube कैसे निकालते हैं मैंने सिखा था 1 into 1 into 1 उता 1 0 2 0 का cube यानी इसको 3 बार बीट कर दो 2 3 तो 100 का cube आ गया ये नमबर minus 1 का cube होता है 1 1 into 1 into 1 1 आगे इन तीनों को 88 सॉल करो 3 गुना 100 300 गुना 1 300 आगे ब्रैकेट में है 100 minus 1 ठीक है अगर हम चाहते हैं तो ये 100 minus 1 को निन्याने में भी लिख सकते थे 100 में से 1 निकाला निन्याने में होता है राइट कै नहीं कर सकते हैं चल दो नहीं तरीकों से कर सकते हैं अब ध्यान से देखना इस नंबर को ऐसे लिख दो 3, 4, 5, 6 minus 1 minus 399 से गुना हो जाएगा इसके पीछे 2, 0 है तो 2, 0 लग गे 9, 3, 20 हासल आया 2 29, 27 और 2, 39 अब इसमें से minus वाली रखमों को अलग प्लस कर लो 29,700 में एक प्लस किया ता गया 29,701 उसे हम इस रखम में से minus कर देंगे यह है 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसमें से minus करना है 29, 701 इसे minus कर दो 10 में से 1 गया, 9 यहाँ बचा 9, 9 में से 0 गया, 9 यहाँ बचा 9, 9 में से 7 गये, 2 नो में से 9 गया, 0 9 में से 2 गए 7 और यहां बचा 9 तो यह आ गया 970299 तो देखो बचो 99 का जो क्यूब है वो यह इतना आता है लेकिन हमने 99 को 99 को 99 से गुना करके नहीं देखा हमने सर्व समिका का प्रयोग करके इसे निकाला है यही इसको करने का सही तरीका है आशा करता हूँ आपको यह वीडियो समझ आया होगा और यदि अच्छे से समझ आया तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक जरूर करना आप लाइक करते हैं तो हमें होसला मिलता है और मेनत करने का और ज्यादा वीडियोस बनाने का आपके लिए धन्यवाद